नमस्कार आप सुन्हें हैं नो रूप, नो दिन, नो कथाएं अशोक हमराही के साथ नौरात्र मा भगवती की उपासना और उत्सो मनाने का त्योहार है नौरात्र के नो दिन मा दुरगा के नो रूपों की आराधना होती है पहले दिन मा शैल पुत्री, दूसरे दिन मा ब्रंभचारी नी, तीसरे दिन मा चंदर घंटा, चोथे दिन मा कुषपांडा, पाचवे दिन मा इसकंद माता, छठे दिन मा कात्याई नी, साथवे दिन मा काल रात्री, आठवे दिन मा महागोरी और नवे दिन मा सिध्धिदात की पूजा की जाती है। नवधुर्गा का तृतिय स्वरूप मा चंद्रघंटा का है। देवी चंद्रघंटा सभी प्रकार की अनूठी वस्तू को देने वाली और दिव्य धोनियों को प्रसारित और नियंत्रित करने वाली है। मा चंद्रघंटा दैत्यों का वद करके देव, दनुज, मनुजों के हितों की रक्षा करने वाली है। उनके घंटा में अलादकारी चंद्रमा इस्चित है जो देखने में अर्ध चंद्र जैसा है। इसलिए उन्हें चंद्रघंटा कहा गया। नौरात्र की तीसरी तिथी को नवदुर्गा के तीसरे स्वरूप मा चंद्रघंटा की उपासना की जाती है। और देवी के इस रूप की कथा सुनी जाती है। पौराणी कथा के अनुसार माता भगवती ने प्रजापती दक्ष के तप से प्रसंद होकर उनकी पुत्री के रूप में जन्म हिया। प्रजापती दक्ष की इच्छा के विरुद्ध उनका विवाह भगवान शिव से हुआ। एक बार भगवान शिव का अप्मान होने पर माता सती ने यग्जी की अग्णि में स्वयम को भस्म कर दिया। बाद में माता सती ने हिमाले के राजा हिमवान और रानी मैनावती की पुत्री पारवती के रूप में जन्म हिया। एक बार देवर्ष नारद घूमते हुए राजा हिमवान के यहां पहुँचे। राजा ने उनका स्वागत सत्कार किया। राजा हिमवान ने देवर्ष नारद से अपनी पुत्री के शुब लक्षन और भाविश्य बताने का ग्रह तिया। तब देवर्ष नारद ने जगदंभा को पहचान करता हा। हे राजन आपकी पुत्री सभी शुब लक्षनों से युक्त हैं। इसे पति के रूप में भगवान शुप्राप्त होंगे। लेकिन इसके लिए कठिन तपस्याता नहीं गी। देवर्ष नारद जी की भव शुवानी सुनकर देवी पारवती में कठिन तपस्या की। उनके घोर तप से भगवान शुप्रसंद होंगे। विवाह के लिए शुब जी की बारात सजने लगी। देवताओं के साथ भूत, प्रेत, बेताल, सन्यासी भी बारात में शामिल हो गए। वर के रूप में स्वयम शिवजी ने अतनीत भयन करवेश धारन किया। बारात जब राजा हिमवान के द्वार पर पहुँची, तो रानी मैनावती अपने जामाता का विकराल रूप देखकर बेहोश हो गए। माता पार्वती ने जब अपने घारवालों को भय से त्रस्त देखा, तो वो चंद्रघंटा का रूप धारन कर भगवान शिव के समक्ष पहुँची। और शिवजी से सौमे वेश में आने को कहा, शिवजी ने माता की बात मान कर राजकुमार जैसा वेश बनाया। इस प्रकार माता चंद्रघंटा ने अपनी मा और समस्त परिवार को भय मुक्त किया, और तब शिवजी और माता पार्वती का विवाह संपन्न हुआ। शिव महा पुराण में देवी चंद्रघंटा को माता पार्वती का विवाहित रूप बताया गया है। भगवान श्यु और देवी पार्वती के विवाह के बाद भगवान महादेव ने देवी को चंद्रमा से सजाया था, इसलिए वो चंद्रघंटा के रूप में लोग कप्रियों हुई नवरात्र के तीसरे दिन देवी मा के तीसरे स्वरूप भगवती चंद्रघंटा की आराधना करने और कथा सुझने से समस्त कष्टों का निवारन होता है और परम सुख की प्राप्ति होती है दिव्य धोनियों से सुशोभित दिव्य स्वरूपा दिव्य स्वर में सौम्यता अद्वुध है मा चंद्रघंटा ओम देवी चंद्रघंटाए नमाहा अगर नो रूप, नो दिन, नो कथाएं सिरीज का ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सिरीज शेर करना न भूलें अपने सुठाओ यानि सजेशन्स के लिए इंस्ट्राग्राम पर आकर हमें टै करना और बताना न भूलें एड अशोक हमराही